ज्ञात हो कि जिले में 144 लागू कर क्षेत्र के लोगों को यह सूचना पुलिस बल के द्वारा लगातार दिया जा रहा है कि किसी भी जगह पर एक साथ 5 या उससे अधिक व्यक्ति एकत्रित नहीं हो सकते हैं। हर प्रकार के जुलूस और धरना पर रोक लगाई गई है तथा सोशल मीडिया पर कोई ऐसे पोस्ट नहीं डाले जाएंगे जिससे जिले में अशांति फैलने की आशंका बढ़ती है। यदि कोई व्यक्ति इन आदेशों के पालन करते हुए नहीं पाए गए तो उन पर पुलिस विभाग के द्वारा दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। जिले में बीते दिनों घटी अप्रिय घटनाक्रमों को देखते हुए रामगढ़ पुलिस बल के द्वारा यह कदम उठाते हुए आज पतरातू लेक रिजॉर्ट से लेकर अन्य जगहों पर भी फ्लैग मार्च निकालकर तथा माइकिंग करके लोगों को इस बात से अवगत कराया जा रहा है कि 13 फरवरी से लेकर अगले आदेश तक जिले में 144 लागू रहेगा। लोगों को इसका अक्षरशः पालन करना पड़ेगा, अन्यथा उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आज के फ्लैग मार्च अभियान में पतरातू एसडीपीओ डॉक्टर वीरेंद्र चौधरी के साथ इंस्पेक्टर लीलेश्वर महतो, पतरातू थाना प्रभारी शशि प्रकाश, भदानी नगर थाना प्रभारी सोनू कुमार, अफजाल अंसारी सहित अन्य पुलिसकर्मी भी मौजूद रहे। पुलिस विभाग के द्वारा हर जगह घूम घूम कर लोगों को इस बात से अवगत कराया जा रहा है। पतरातू से जयकिशन पाठक की रिपोर्ट।
आज का जो आप लोग फ्लैग मार्चिंग कर रहे हैं उसका उद्देश्य क्या है, क्या संदेश देना चाहते हैं आप दर्शकों को?
देखिए, पिछले सरस्वती पूजा विसर्जन को लेकर के hazaribagh जिला में कुछ घटनाएं हो गई थी। इसी को देखते हुए और भी लगातार सोशल मीडिया व्हाट्सएप में भ्रामक फेसबुक मतलब भेज रहे हैं, तो इसी को देखते हुए हम रामगढ़ जिला में कल पूरा रामगढ़ जिला में 144 धारा लगा है और इसके तहत अभी कोई भी व्यक्ति जो है सो धरना प्रदर्शन जुलूस नहीं करेंगे और ना ही 5 या 5 से ज़्यादा व्यक्ति कोई जमा होंगे। और इस पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया गया है और सोशल मीडिया और पर भ्रामक पोस्ट करने वाले या जुलूस निकालने वाले पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
सर ये कब तक लागू रहेगा 144?
ये अगले आदेश तक है।
अगले आदेश तक।